सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 12 जून के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। देखिए हमारा पहला प्रश्न क्या है, अभी हाल ही में बाल श्रम के खिलाफ विश्व दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 12 जून को। इसे इंग्लिश में कहते हैं world day against child labour. तो इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन ये हर साल 12 जून को बाल श्रम के खिलाफ विश्व दिवस के रूप में मनाता है ताकि बच्चों को बाल श्रम से बचाया जा सके। और इस बार की थीम क्या है? बाल श्रम को समाप्त करने के लिए सार्वभौमिक सामाजिक संरक्षण। इंग्लिश में बोलोगे तो universal social protection to end child labour. और इसी तरह से आपको याद होगा इंटरनेशनल लेबर डे कब मनाया जाता है, तो आंसर होगा 1 मई को। और अगर हम बात करेंगे इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन की, तो इसकी स्थापना होती है 1919 में, हेडक्वार्टर मिलेगा आपको जेनेवा स्विट्जरलैंड में। और इसे नोबेल शांति पुरस्कार कब मिला था, तो आंसर होगा 1969 में। और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और Current Affairs का प्रश्न है कि इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के भी नए प्रमुख कौन बन गए? उनका नाम है गिलबर्ट होंगबो और इस पद पर आने वाले ये पहले अफ्रीकी हैं। चलो देखते हैं अभी जून में अभी तक हमने कौन कौन से इंपॉर्टेंट डे मनाए। 1 जून को वर्ल्ड मिल्क डे मनाया था, 1 जून को ग्लोबल पेरेंट्स डे भी होता है, 2 जून को तेलंगाना का स्थापना दिवस होता है और 3 जून को वर्ल्ड बाइसिकल डे मनाया, 5 जून को वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे मनाया और अभी 7 जून को हमने विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे मनाया। फिर 8 जून को हमने विश्व महासागर दिवस वर्ल्ड ओशियन डे मनाया और 8 जून को ही वर्ल्ड ब्रेन ट्यूमर डे के रूप में भी मनाया। तो जून के ये सारे इंपॉर्टेंट डेज आपको याद रखने हैं। बढ़ते आगे फिर बताइए अभी हाल ही में किसे मनरेगा लोकपाल नियुक्त किया गया है, तो आंसर होगा एन जे ओझा को। तो अभी एन जे ओझा को महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना के तहत 2 साल के लिए लोकपाल नियुक्त किया गया है। आपको याद है एक लोकपाल के पास मनरेगा श्रमिकों की शिकायतें प्राप्त करने की शक्ति होती है, जिससे वो शिकायतों पर विचार करता है और उस शिकायत को प्राप्त होने की तारीख से 30 दिनों के भीतर एक्शन उसे लेना होता है। आपको याद है नरेगा यानी कि राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम 2005, जिसे बाद में 2009 में महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम या मनरेगा के रूप में बदल दिया गया था। अच्छा मुझे बताओ अभी यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की पहली महिला मैनेजिंग डायरेक्टर कौन बनी, तो आंसर होगा ए मणिमेखलाई। और भारतीय एयरटेल के अभी फिर से एमडी सीईओ बन गए हैं, गोपाल विट्ठल नाम है। और लार्सन एंड टुब्रो के मैनेजिंग डायरेक्टर यानी कि एमडी सीईओ कौन बन गए, तो आंसर होगा एस एन सुब्रमण्यम। ध्यान रखना, बढ़ते आगे।
चलिए बताइए, अभी हाल ही में किस देश ने चंद्रमा का दुनिया का सबसे विस्तृत नक्शा जारी किया है? तो आंसर होगा चाइना ने। तो अभी चाइना ने चंद्रमा का एक नया भूगर्भीय नक्शा जारी किया है, जिसके बारे में उसका कहना है कि यह अब तक का सबसे विस्तृत यानी कि एकदम फाइनल डिटेल्स के साथ, विस्तार के साथ ये नक्शा है। मतलब इसमें चंद्रमा की सरफेस को और भी बारीकी से उसका विवरण किया गया है। मतलब कहने की बात यह है, डिटेल्ड में ये नक्शा है। वैसे आपको बता दूं कि सन 2020 में यूएस जियोलॉजिकल सर्वे ने पहली बार पूरे चंद्रमा की सतह की मैपिंग की थी। अच्छा, बात चाइना की है तो ये रहा मैप में चाइना, कैपिटल इसकी बीजिंग है। आप जानते हो शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन और एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक दोनों का हेडक्वार्टर आपको मिलेगा बीजिंग में। करेंसी इसके रेनमिनबी है, प्रेसिडेंट है शी जिनपिंग। अभी चाइना में भारतीय राजदूत कौन बने? प्रदीप कुमार रावत बने। और अभी चाइना ने दुनिया का पहला पृथ्वी विज्ञान उपग्रह को लॉन्च किया था, जिसका नाम है गुआंगमू। और चाइना ने अपना पहला सोलर एक्सप्लोरेशन सैटेलाइट भी लॉन्च किया था, किस नाम से? शीहे नाम से। और चाइना ने कब तक कार्बन न्यूट्रल बनने का लक्ष्य रखा है? तो आंसर होगा 2060। तो ये याद रखना। बढ़ते आगे। चलिए बताइए, अभी हाल ही में किस शहर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इन स्पेस यानी कि भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष संवर्धन और प्राधिकरण केंद्र के मुख्यालय का उद्घाटन किया? तो आंसर होगा अहमदाबाद में। इन स्पेस इंग्लिश में इसे बोलोगे आप Indian National Space Promotion and Authorisation Centre. आपको याद होगा पिछले साल सरकार ने अंतरिक्ष गतिविधियों में निजी क्षेत्र की भागीदारी को बढ़ावा देने के लिए इन स्पेस के निर्माण को मंजूरी दी थी। तो आप कह सकते हो कि ये अंतरिक्ष विभाग की नई संस्था है और ये काम क्या करेगी? तो ये इंडियन इंडस्ट्री और स्टार्टअप के जरिए commercial launch services, rockets, routine satellite के निर्माण को बढ़ावा देगा और उन्हें रेगुलेट करेगा। और अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इसके मुख्यालय का उद्घाटन किया कहाँ पे? गुजरात के अहमदाबाद में। अच्छा, मुझे आप बताओ, अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने प्रधानमंत्री संग्रहालय का उद्घाटन कहाँ पे किया था? तो आंसर होगा नई दिल्ली में। लेकिन यहाँ पे बात गुजरात की है तो ये रहा मैप में गुजरात। कैपिटल इसकी गांधीनगर है। गांधीनगर निर्वाचन क्षेत्र कॉन्स्टिट्यूएंसी है अमित शाह का। अमित शाह कौन है? हमारे गृह मंत्री भी हैं और इनके पास अभी सहकारिता मंत्रालय भी है। यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? भूपेंद्र पटेल हैं। और गवर्नर कौन है? आचार्य देवव्रत है। आपको याद होगा अभी आईआईएम अहमदाबाद ने देश का पहला कृषि भूमि मूल्य सूचकांक लॉन्च किया था। अभी गुजरात सरकार ने पार तापी नर्मदा नदी जोड़ परियोजना को रद्द भी कर दिया है। चलो मुझे बताओ WHO Global Centre for Traditional Medicine की आधारशिला कहाँ पे रखी गई? तो आंसर होगा गुजरात के जामनगर में। और अगर पूछे कि भारत के पहले पोर्टेबल सोलर रूफटॉप सिस्टम का उद्घाटन कहाँ पे किया गया, तो आंसर होगा गुजरात के गांधीनगर में। और भारत के पहले सामुदायिक रेडियो स्टेशन दूध वाणी का उद्घाटन कहाँ पे किया गया? गुजरात में किया गया। अभी गुजरात के मोरबी में ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने हनुमान जी की 108 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण भी किया था। और देश की पहली स्टील सड़क, इसका निर्माण कहाँ पे किया गया? गुजरात में, गुजरात के सूरत में। और सूरत में ही बुलेट ट्रेन का पहला स्टेशन भी तैयार हो रहा है। बुलेट ट्रेन कहाँ से कहाँ चलेगी? मुंबई से अहमदाबाद। और देश का पहला इलेक्ट्रिक सिटी ये केवड़िया है। ये वही केवड़िया है जहां पे आपको सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की स्टेचू मिलेगी नर्मदा नदी के किनारे साधु बेट द्वीप पर। ये दुनिया की सबसे ऊंची स्टेचू है जिसकी ऊंचाई कितनी है? 182 मीटर है। इसके वास्तुकार है राम वी सुतार। तो याद रखना ये सारी बातें। बढ़ते हैं आगे। चलिए बताइए, अभी हाल ही में वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा किस चिकित्सा संस्थान को क्षेत्रीय निदेशक विशेष मान्यता पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा पीजीआई चंडीगढ़। तो अभी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने चंडीगढ़ में post graduate institute of medical education and research के तंबाकू नियंत्रण के लिए संसाधन केंद्र को क्षेत्रीय निदेशक विशेष मान्यता पुरस्कार से सम्मानित किया है। तो इस केंद्र को तंबाकू नियंत्रण को आगे बढ़ाने के प्रयासों के लिए सम्मानित किया गया। इसी तरह से आपको याद होगा अभी डब्ल्यू एच ओ ने झारखंड को तंबाकू कंट्रोल के लिए पुरस्कृत किया था। और W H O global centre for traditional medicine ये कहाँ पे खुलेगा? तो आंसर होगा गुजरात के जामनगर में। देखो डब्ल्यू एच ओ की स्थापना होती है 7 अप्रैल 1948 को, इसीलिए तो हम 7 अप्रैल को वर्ल्ड हेल्थ डे मनाते हैं। हेडक्वार्टर मिलेगा जेनेवा स्विट्जरलैंड में और इसके डायरेक्टर जनरल हैं तेद्रोस अधानोम। अभी डब्ल्यू एच ओ ने तंबाकू छोड़ो ऐप यानी कि क्विट टोबैको एप्लीकेशन को भी लॉन्च किया था। बढ़ते हैं आगे। चलिए बताइए, अभी हाल ही में यूरोपीय संघ ने कब तक नई पेट्रोल और डीजल कारों की बिक्री पर प्रतिबंध लगाने के लिए मतदान किया? तो आंसर होगा 2035। तो अभी यूरोपीय संसद के सांसदों ने अभी हाल ही में 2035 यानी कि 2035 से नई पेट्रोल और डीजल कारों की बिक्री पर यूरोपीय संघ के प्रतिबंध का समर्थन करने के लिए मतदान किया। यूरोपीय संघ के सांसदों ने 2021 की तुलना में 2030 में ऑटोमोबाइल से CO2 में यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड में 55% की कमी का समर्थन किया है। और जो वाहन निर्माता है वह अगले दशक के मध्य तक CO2 उत्सर्जन में 100% की कटौती करेंगे। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं कि भारत कब तक कृषि में डीजल की जगह नवीकरणीय ऊर्जा यानी कि रिन्यूएबल एनर्जी का उपयोग करेगा, तो आंसर होगा 2024 तक। ये हमने टारगेट रखा है। हमारे ऊर्जा मंत्री तो आर के सिंह है, राजकुमार सिंह। वैसे भारत जो है ये शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य कब का रखा है भारत ने? 2070 का। और भारत का ऊर्जा स्वतंत्रता एनर्जी इंडिपेंडेंट का लक्ष्य है 2047 का। बढ़ते हैं आगे। चलिए आप बताइए, अभी यूनाइटेड किंगडम के द्वारा किस भारतीय लेखक को कंपेनियन ऑफ ऑनर के रूप में नामित किया गया? तो आंसर होगा सलमान रुश्दी। तो अभी भारतीय लेखक है सलमान रुश्दी, इनको साहित्य की सेवाओं के लिए यूनाइटेड किंगडम के द्वारा कंपेनियन ऑफ ऑनर नामित किया गया है। तो उन्होंने इससे पहले 2007 में नाइटहुड की उपाधि भी प्राप्त की थी। ये जो कंपेनियन ऑफ ऑनर है ये एक विशिष्ट क्लब है जिसकी सदस्यता साहित्य की सेवाओं के लिए किसी भी समय केवल 65 लोगों तक ही सीमित है। अच्छा, विनीत कार्निक के बारे में हमने पढ़ा था, भारत की पहली स्पोर्ट्स मार्केटिंग बुक को इन्होंने लिखा है जिसका नाम है business of sports the winning formula for success. और रशीद किदवई के बारे में हम बात करें तो इन्होंने अभी लीडर पॉलिटिशियन सिटीजन्स नाम की बुक को लिखा था। और हरीश मेहता आप जानते हो ये नैस्कॉम के पहले अध्यक्ष थे। अभी इन्होंने एक बुक लिखी है जिसका नाम है द मैवरिक इफेक्ट। चलो एक प्रश्न का उत्तर आप दो, अभी नैस्कॉम के नए अध्यक्ष कौन बन गए हैं? और उन्होंने जगह ली है नैस्कॉम की पहली महिला अध्यक्ष रेखा मेनन की। उनका नाम क्या है आप बताइए। और एक बुक अभी काफी चर्चा में है और बहुत इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम में आएगी। मैं बात कर रहा हूं टॉम्ब ऑफ सैंड नाम की बुक के लिए। ये हिंदी में लिखी गई थी एक्चुअल में, तो किसने लिखा था? गीतांजलि श्री ने, और इसको ट्रांसलेट किया था अंग्रेजी में डेजी रॉकवेल ने। तो अभी इन दोनों ने यानी कि गीतांजलि श्री और डेजी रॉकवेल ने अंतरराष्ट्रीय बुकर पुरस्कार जीता 2022 का इस बुक के लिए जिसका नाम है टॉम्ब ऑफ सैंड। तो ये भी याद रखना। बढ़ते आगे, चलिए बताइए जून 2022 में किसे संयुक्त राष्ट्र के अवर महासचिव के रूप में नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा रबाब फातिमा। तो अभी संयुक्त राष्ट्र में बांग्लादेश की स्थायी प्रतिनिधि राजदूत है, यानी कि permanent representative of Bangladesh to United Nation है ये रबाब फातिमा, जिन्हें अभी संयुक्त राष्ट्र का अवर महासचिव यानी कि under secretary general of United Nation नियुक्त किया गया है। तो वे अब कम विकसित देशों और भूमि से घिरे विकासशील देशों और छोटे द्वीप विकासशील राज्यों के लिए उच्च प्रतिनिधि भी होंगी। क्या नाम है? रबाब फातिमा। आपको याद है अभी हमारे नए चीफ इलेक्शन कमिश्नर बन गए 25वें नंबर के, उनका नाम है राजीव कुमार। अभी हज समिति के अध्यक्ष बने हैं एपी अब्दुल्ला कुट्टी, और नैस्कॉम के नए अध्यक्ष कौन बन गए? कृष्णन रामानुजम। नाम ध्यान रखना। बढ़ते आगे, चलिए बताइए अभी फिच रेटिंग ने 2022-23 के लिए भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट कितना रहने का अनुमान लगाया? तो आंसर होगा 7.8%। तो अभी फिच रेटिंग ने वित्त वर्ष 2022-23 के लिए भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट को घटाकर कितना रहने का अनुमान लगाया? 7.8%। अब बात करेंगे कल के वीडियो में पूछे गए प्रश्न के उत्तर की।
तो कल की वीडियो में आपसे पूछा था भारत की पहली sports marketing book business of sports the winning formula for success को किसने लिखा, तो आंसर होगा विनीत कार्निक ने।
आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया है। और गाइज अगर सेशन अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करके शेयर ज़रूर कर देना। और आपको बता दूं सभी वीकली और मंथली Current Affairs की क्विजेज अपलोड हो चुकी है। इन सभी क्वेश्चंस की भी क्विज आपको मिल जाएगी आपके crack exam application पे, वहीं पे पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी। तो अच्छे से इनकी प्रैक्टिस करना और अपना एनालिसिस जरूर करना कि कितनी चीज़ें अभी आपको याद है, कितनी चीज़ें आप भूल रहे हो, उससे आपको बहुत बेनिफिट होता है। टेस्ट जरूर लगाना मतलब। अब ये रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न।